Hello my dear students, myself Vivekanand. बेटा IIT-JAM का एग्ज़ाम जस्ट होने ही वाला है, तो आप स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू जो सामने लिखा गया है कि आप Question Paper को कैसे टैकल करें। एक्चुअल में हम ये बात करने जा रहे हैं कि Question Paper के जो क्वेश्चन हैं उनको किस तरह से किया जाए कि आपका जो गलती करने का चांस है वो मिनिमाइज हो जाए। मतलब एक तरह से एरर बिल्कुल कम करें आप। गलतियां तो होंगी, आपको भी पता है, हमें भी पता है, लेकिन वो गलतियां कैसे कम से कम हो, तो उसके लिए कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बताए जाएंगे अभी। पहला section A, section B, section C and these these are the things. So let me discuss each thing one by one, और ज़रा ध्यान से सुनिएगा, आप सबके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। देखो बेटा, सेक्शन ए में सिंगल करेक्ट है, और सिंगल करेक्ट का मतलब आपके पास चार ऑप्शंस होंगे मैम, A option, B option, C option, D option. इन चारों में से कोई एक ही ऑप्शन करेक्ट है। अब there is nothing absolute in modern mathematics. Sometimes sometimes it is possible कि पहला ऑप्शन ही आपको देखते ही पहचान में आ गया कि ये सही है, तो आपने टिक मार्क कर दिया, एंड इन that case आपको बी सी डी को देखने की जरूरत भी नहीं है, आप आगे चल सकते हैं। बट इतना अच्छा हर बार नहीं होता है, आपको भी पता है। तो भाई ये मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि पहले ए ऑप्शन ही सही होगा या पहले डी ऑप्शन ही। कीननेस ऑफ ऑब्जर्वेशन से आपका काम होगा, आपकी थोड़ी सी हेल्प के लिए। बेटा हमने जो टेस्ट सीरीज़ चलाया था उसमें टेस्ट सीरीज़ का सिक्स्थ टेस्ट और नाइन्थ टेस्ट यूट्यूब पे अवेलेबल है, और बच्चों ने भी बोला है कि उनका लेवल आईआईटी के लेवल से भी अच्छा है, तो आप प्लीज़ उसको जाके देखिए कैसे करना है, और हमारी प्लेलिस्ट तो आपको मिल ही जाएगी हमेशा। खैर पहले यहाँ बात कर लेते हैं। तो मैं ये कह रहा था बेटा, keenness of observation will win, clarity will win. इसमें से कोई भी अगर एक ऑप्शन आप, आपके पकड़ में आ गया कि करेक्ट है, तो उसको करेक्ट मार्क करके बाकी ऑप्शंस को नहीं देखना है आपको। अच्छा, आज मैंने एक टेस्ट का डिस्कशन किया था, यूजुअली करते ही हैं, तो उसमें बच्चों को ये नहीं समझ में आ रहा था कि which one is correct and which one is not correct. उस केस में क्वेश्चन में टाइम लगता है। तो बेटा अगर इस तरह की सिचुएशन आ रही है कि आप थोड़ा सा समय लगा के करेक्ट नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो कुछ देर के लिए उसको पोस्टपोन कर दीजिए और अगले क्वेश्चन पे चलिए। ये तरीका है। अगेन ये कोई एब्सोल्यूट मेथड नहीं है। टेस्ट के या पास्ट ईयर क्वेश्चन आप जितने ज़्यादा टीचर्स के साथ डिस्कस करेंगे बजाय खुद करने के, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आप यूट्यूब पे जाके लेक्चर्स भी देख सकते हैं हमारे, आप हम एग्जाम के क्वेश्चंस के साथ ही पढ़ाते हैं। एक तो ये चीज़ हो गई। अब इसको अटैम्प्ट, सेक्शन ए को अटैम्प्ट करते वक्त एक चीज़ का और ध्यान रहे आप लोगों को कि बेटा सेक्शन ए ही वो सेक्शन है जिसमें नेगेटिव मार्किंग है। नेगेटिव मार्किंग का मतलब मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि ऑप्शन सी करेक्ट है, लेकिन आपने गलती से ऑप्शन बी को करेक्ट में मार्क कर दिया, तो आपके मार्क्स गए। तो बेटा if you are not sure, मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आप ऑप्शंस के प्रति श्योर नहीं है, क्लैरिटी नहीं है, जैसे दो हैं बाकी दो नहीं पता, तो ऐसे केस में आपको क्वेश्चन थोड़ी देर के लिए पोस्टपोन करके अगले क्वेश्चन में जाना चाहिए। मैथमेटिशियन के पास, स्टैटिस्टिशियन के पास, या जो भी आईआईटी का एग्जाम दे रहा है उसके पास बेटा क्लैरिटी नहीं होगी तब तक काम नहीं होगा। उनको ऐसा ही बंदा चाहिए, ऐसे ही बंदे का तो सिलेक्शन होगा। आप समझ रहे हैं? प्लीज़ ये छोटी छोटी बातें ध्यान में रखिएगा।
और आपकी सबसे ज़्यादा हेल्प क्वेश्चन सॉल्विंग स्किल कैसे डेवलप करें, वो क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है, यूट्यूब पे मैंने जैसे कि बोला दो टेस्ट अवेलेबल हैं, हमारे लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, पूरा का पूरा एक प्लेलिस्ट बना दी गई है पास्ट ईयर क्वेश्चंस की, वो भी आप जाके आप देख सकते हैं, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। एनी टाइम आप फ्री होके कॉल कर सकते हैं एग्जाम से पहले। खूब बच्चे करते भी हैं आजकल रात को कि सर आपने फ़ोन नंबर दिया था अपना तो हमको ये प्रॉब्लम आ रही है, आप भी कर सकते हो। तो ये बात हुई सेक्शन ए की, नेगेटिव मार्क वाला ध्यान रखना। मैं मैं भी दो हज़ार दो से पढ़ा रहा हूँ, मतलब बीस बरस हो गए, इक्कीस बरस हो गए पढ़ाते हुए। देखो बेटा, हमने ऐसे ऐसे बच्चों को पढ़ाया है कि जो क्लास में बहुत अच्छा काम करते हैं, जैसे क्लास में टेस्ट वगैरह हो रहा है बहुत अच्छा काम, लेकिन उसी टेस्ट में मान लीजिए टोटल मार्क्स बन रहे हैं सिक्सटी सेवन, अब सेक्शन ए में उसने छः से सात क्वेश्चन गलत कर दिए तो उसके मतलब मार्क्स डिक्रीज हो गए, फिफ्टीज़ में आ गए। तो बेटा ये वाला इस काम से बचो। If you are not sure about every option please उसको थोड़ी देर के लिए पोस्टपोन कर दीजिए, दिमाग शांत होगा, क्लैरिटी आएगी, तब जाके काम होगा। नेक्स्ट बेटा section B, section B multiple correct. एक मैथमेटिशियन के लिए, एक स्टैटिस्टिशियन के लिए, फिजिसिस्ट के लिए, या जिसका भी आप एग्जाम देने जा रहे हैं उसके लिए, बेटा ये सेक्शन बी है जो बच्चे को सच में सामने लेके आता है कि उसके अंदर क्या बैठा हुआ है। सेक्शन बी ही रियल टैलेंटेड बंदे का मतलब कैलिबर दिखाता है आपको। तो इसमें ज़रा ध्यान से सुनिए क्या क्या करना है आपको, कैसे कैसे करना है। बेटा इसमें चार ऑप्शन होंगे। अब पार्ट एक ही तरह कि एक ही करेक्ट होगा और वो करेक्ट आपने पकड़ लिया, मार्क कर दिया, फिर आगे बढ़ गए, ऐसा नहीं है। यहाँ आपको चार ऑप्शंस में से ऐसा हो सकता है कि चार में से एक ही करेक्ट हो, ऐसा भी पॉसिबल है कि चार में से दो करेक्ट हो, चार में से तीन करेक्ट हो, और चारों भी करेक्ट हो सकते हैं। तो आपको पूरे मार्क्स तभी मिलेंगे जब आप जितने करेक्ट ऑप्शंस हैं उनको करेक्ट मार्क करें। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि ये ट्रू था, ये ट्रू था, ये भी ट्रू था और ये फॉल्स था। और आपने क्या किया, जब आपने खुद से एग्जामिन किया, आपने ये किया कि आपको ये पकड़ में आ गया, आपने इसको मार्क कर दिया कि हमें हाँ ये ट्रू है। बी पकड़ में आ गया, आपने इसको मार्क कर दिया ट्रू है। सी को नहीं पकड़ में आपने फॉल्स कर दिया, और डी एक्चुअल में ट्रू था लेकिन कुछ गलतियों की वजह से आपने फॉल्स में मार्क कर दिया, तो आपका क्वेश्चन गलत माना जाएगा, आपको इसके लिए कोई मार्क नहीं मिलेंगे। इसमें टैलेंट तो दिखता ही है, लेकिन इसमें एक प्लस पॉइंट है कि बेटा इस सेक्शन में नेगेटिव मार्क नहीं है। You can feel free while attempting the questions, but again मैं वही कहूँगा, अगर आईआईटी मतलब वहाँ जो, जो, जो आपका क्रेडिट स्कोर है, जो टोटल स्कोर आएगा, या जहाँ आप इंस्टीट्यूशंस में जाएंगे वहाँ पार्ट बी का अगर उनको मार्क्स देखने का मौका मिला तो वो ज़रूर देखते हैं कि बच्चे ने पार्ट बी में क्या किया है, क्योंकि यही अल्टीमेट रिफ्लेक्शन है बच्चे के काम का, बच्चे के अंदर क्या है। ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा जी, अब अगेन जो आपको प्लेलिस्ट के लिए मैं कह रहा था उसमें ये वाला पार्ट भी आपको मिल जाएगा। हाँ जी, ये इसको सही सही अटेम्प्ट करने के लिए देखो बेटा, जिसको बहुत अच्छी नॉलेज है, बहुत अच्छी नॉलेज मतलब मैं क्रिकेट से जोड़ देता हूँ, test cricket, one day cricket, T twenty. आजकल टी ट्वेंटी का जलवा है, बट आपको भी पता है टी ट्वेंटी में खाली एक्सेल करने से कोई रियल क्रिकेटर नहीं बन जाता है। वो एक, एक होता है ना, एक, एक सूरज का चमकना है और एक धूमकेतु का चमकना है, you know shining star एकदम से, तो वो दोनों चीज़ों में फ़र्क होता है। तो अगर आपको रियल असली बनना है तो पीछे से खेल के आना पड़ेगा, पसीना बहाना पड़ेगा, टेस्ट क्रिकेट में महारत हासिल करनी पड़ेगी, तो आप वनडे भी खेल लेंगे, टी ट्वेंटी भी खेल लेंगे। सेम here, ये वाला अटैम्प्ट करने के लिए बेटा आपको मैथमेटिक्स अच्छे से आना चाहिए, सब्जेक्ट का कोर नॉलेज होना चाहिए। अब एक हफ्ते में तो कुछ हो नहीं जाएगा, टाइम लगाना पड़ता है, तो प्लीज़ ध्यान रखना इस चीज़ का। इसमें नेगेटिव मार्क नहीं है। नेक्स्ट, हाँ जी, section C numerical answer type, just like section A section B. Section A में ऑप्शन सामने थे, आपको एनालिस, एनालिसिस करना था, एनालाइज करना था, सही गलत पकड़ना था। सेक्शन बी में भी मोर और लेस वैसे ही था। इसमें कोई ऑप्शन नहीं होगा, इसमें एक इंटरवल होगा within which your answer will lie. मतलब इसमें इस तरीके से आता है, मान लीजिए आप क्वेश्चन कर रहे हैं, मान लीजिए, और आपका आंसर आया, जो क्वेश्चन था उसका आंसर आया अंडर रूट टू। तो बेटा अंडर रूट का, अंडर रूट टू का मतलब one point seven three two, sorry one point four one four. वो कह सकते हैं अपना आंसर दीजिए correct to two decimal places, correct to three decimal places. अगर दो बोला है तो वन पॉइंट फोर वन, तीन बोला है तो वन पॉइंट फोर वन फोर। मान लीजिए आपका आंसर फाइव आया, अब ये फाइव को तो डॉट में लिखने का कोई सेंस नहीं है, फाइव का फाइव ही रहने दीजिए, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अच्छा, अब जैसे सेक्शन ए में और बी में आपके ऑप्शंस गिवन थे, आप ऑप्शंस को देख देख के एनालिसिस कर करके क्वेश्चन को पकड़ रहे थे, सही या गलत प्रूव कर रहे थे। अब यहाँ तो आपके पास ऑप्शन नहीं है बेटा, यहाँ तो कोर नॉलेज ही काम आएगा। अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन में जो जो गिवन इन्फॉर्मेशन है आप उसमें से एक्सट्रैक्ट करके क्या क्या और कितना कितना निकाल सकते हैं, और क्या आपकी एनर्जी, क्या आपकी नॉलेज सही डायरेक्शन में जा रही है। अगर सही डायरेक्शन में जा रही है तो आंसर भी सही आएगा। मैं फिर भी इसके लिए सेक्शन सी के लिए कहूँगा बेटा जाके हमारे टेस्ट सीरीज का डिस्कशन देखें, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको ज़बरदस्त हेल्प मिलेगी। मैंने टेस्ट, टेस्ट सीरीज का सिक्स्थ नंबर का टेस्ट और नाइन्थ नंबर का टेस्ट, वो बहुत लेवल बहुत अच्छा है, प्लीज़ जाके देखो। अगर आपने तैयारी बहुत अच्छी की हुई है तो वो Question Paper दे, मतलब जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को पहले खुद करने की कोशिश कीजिएगा, नहीं हो रहा होगा तो आप हेल्प ले सकते हैं। प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है आप सबसे, बड़ी उम्मीदों से डाला है हमने यूट्यूब पे। नेक्स्ट, ये तीन चीज़ें तो होगी मेरे बेटा। अब आगे सुनो, आगे सुनो। हाँ जी, नेचुरल क्वेश्चन कि सर कौन सा सेक्शन पहले करना चाहिए। यस, जो बच्चे रेगुलरली हमारे साथ जुड़े हुए हैं बेटा, जब टेस्ट सीरीज का पहले टेस्ट हुआ था तो पहले टेस्ट में मैंने सेक्शन ए से शुरू किया था, फिर पहले टेस्ट का डिस्कशन नंबर टू जब हुआ था तो मैंने लास्ट वाला सेक्शन से शुरू किया। तो इस तरह से तीन डिस्कशन किए हैं। तो बेटा ऐसा हो सकता है कि सेक्शन ए आसान हो और आप स्मूथली आगे आगे बढ़ते रहें, लेकिन यूजुअली ऐसा होता नहीं है। जाहिर सी बात है किसी को Question Paper मिलेगा तो वो शुरू से ही शुरू करना चाहेगा, लास्ट से थोड़ी ना शुरू करते हैं कभी। तो पहला क्वेश्चन अगर इजी है तो दूसरे क्वेश्चन के लिए प्लॉट आपका क्रिएट हो जाएगा, आप खुशी खुशी आगे बढ़ेंगे। दूसरा, दूसरा भी हो गया, फिर तीसरे पे आइए, चौथे पे आइए, या जैसे कि आपको स्कूल लेवल में बताया गया था, एक क्वेश्चन होता है फिर नेक्स्ट पे आइए, दूसरा होता है फिर नेक्स्ट पे आइए। अगर नहीं हो रहा है, पहला नहीं हो रहा है, उसको छोड़ के अगला करिए, क्योंकि यहाँ कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है, प्रेशर भी रहता है। क्लैरिटी नहीं होगी तो आपका काम नहीं होगा। तो कौन सा सेक्शन सर सबसे पहले करें, इसका आंसर तो देने नहीं बेटा, मैं इसका आंसर, मैं क्या इसका आंसर आपको कोई नहीं दे सकता।
Sometime section A easy होता है, समटाइम सेक्शन बी इजी होता है, समटाइम सेक्शन सी इजी होता है। वो आपने टेस्ट सीरीज अलग अलग ली होंगी या टेस्ट आप कर रहे होंगे या पी वाई क्यू कर रहे होंगे। कुछ बच्चों को ए बी सी डी में सिंगल ऑप्शंस वाला क्वेश्चन करने में मज़ा आता है, कुछ को बॉडी बिल्डर बनना है मैथमेटिक्स का, फिजिक्स का और स्टैट्स वगैरह का, तो उनको बी पार्ट करने में मज़ा आता है। कुछ न्यूमेरिकल आंसर टाइप नहीं भाई मेरे को कैलकुलेशन बहुत पसंद है, पॉइंट में आंसर आएगा मैं तो निकाल दूंगा। कुछ को सी पसंद होता है। तो बेटा ये तो ऊपर वाला ही जानता है कि कौन सा सेक्शन अच्छा आएगा। जस्ट वेट, जो मेरे लिए अच्छा है ज़रूरी नहीं है वो सामने वाले के लिए भी अच्छा हो। मतलब जिस सब्जेक्ट पे, जिस टॉपिक पे मेरा पकड़ बहुत अच्छा है, फॉर एग्जांपल मेरे को लीनियर अलजेब्रा बहुत अच्छा आता है, मैं स्टूडेंट के तौर पर बात कर रहा हूँ, तो ज़रूरी नहीं है सामने वाले को लीनियर उतना उतना अच्छा होता हो, उसका डिफरेंशियल इक्वेशन अच्छा हो सकता है, मुझसे बहुत बेहतर हो सकता है, या मुझे रियल एनालिसिस बहुत अच्छा आता है, ज़रूरी नहीं है सामने वाले का रियल अच्छा, उसका ग्रुप थ्योरी अच्छा हो सकता है, या डबल ट्रिपल इंटीग्रल अच्छा हो सकता है। आप समझ रहे हैं, एवरीथिंग डिपेंड्स अपॉन उस समय जब आप टेस्ट दे रहे हैं तब क्या है, आपका माइंड कैसे काम कर रहा है, उसके लिए ज़रूरी है रात को जगना मत। वैसे तो दोपहर में उन्होंने एग्ज़ाम दे दिया, अच्छा किया, बट फिर भी बच्चे एग्ज़ाम के पिछले दिन जगने की आदत होती है, उस टाइम पे जगिएगा नहीं, अच्छे से नींद लीजिए, Question Paper मिले उसको प्रणाम कीजिए, आराम से सारे काम होंगे। तो please which section to do first. बेटा अगर ए सेक्शन आपने अटेम्प्ट करना शुरू किया, क्वेश्चंस बहुत अच्छे अच्छे हैं, तो आप स्मूथली आगे बढ़ रहे हैं, तो उससे अच्छा सेक्शन कोई नहीं है। बट मान लीजिए आपने ए सेक्शन अटेम्प्ट करना शुरू किया, जो कि आप करेंगे, पहला क्वेश्चन हो गया, लेकिन दूसरा तीसरा चौथा क्वेश्चन में थोड़ी परेशानी आ रही है, उलझने आ रही हैं, क्लैरिटी के साथ क्वेश्चन नहीं हो पा रहे, तो थोड़ी देर के लिए उसको पोस्टपोन करके अगले की तरफ बढ़ा जाए। बी सेक्शन देख सकते हैं या न्यूमेरिकल आंसर टाइप देख, दे, देख सकते हैं। बी सेक्शन करने के लिए आपको बहुत अच्छा सॉलिड नॉलेज होना चाहिए। अगर आपको उतना विश्वास नहीं है अपने ऊपर तो आप एनआईटी वाला सेक्शन देख सकते हैं। आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ? That should be very very clear. Next, हाँ जी, which topic to do first, जैसे कि अभी बात हो रही थी। My dear students, देखिए अभी मैंने कुछ देर पहले बताया, मान लीजिए हमारा एक बच्चे ने प्रिपेयर किया और उसने डिफरेंशियल इक्वेशन इतना अच्छा कर लिया है कि उसको पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है कि मैं तो एग्जाम में डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन निकाल ही लूँगा। अब आईआईटी के एग्जाम में डिफरेंशियल इक्वेशन के पाँच से लेकर के छः क्वेश्चन आते हैं एटमोस्ट। तो मान लो वहाँ पे एग्जाम में गया वो और छः क्वेश्चन आए वहाँ पे। अब दो तीन क्वेश्चंस कर लिए, लेकिन बाद के जो दो तीन क्वेश्चंस बचे हैं डिफरेंशियल इक्वेशन में, उसमें एक तो स्टर्म लाउवली प्रॉब्लम आ गया है और इस तरह के का कुछ आ गया। देखिए मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, रॉन्स्कियन से रिलेटेड कुछ आ गया या ऐसे आ गया d y by d x, I am sorry, d y by d x equal to y x whole raise to power one by two Y zero is zero. और वो ऑप्शंस में कुछ पूछ रहे हैं आप लोगों से। देखो भाई, अगर आपने स्टर्म लाउविली प्रॉब्लम नहीं किया या रॉन्स्कियन वाला टॉपिक अच्छे से नहीं किया तो ये क्वेश्चन आप अटैम्प्ट भी नहीं कर पाएंगे ढंग से, समझ रहे हैं? तो प्लीज़ इस चक्कर में ना रहें, आप ही को कह रहे हैं, इस थॉट प्रोसेस को थोड़ा सा चेंज कीजिए कि मैंने जो टॉपिक अच्छे से प्रिपेयर किया एग्जाम में भी मैं उसमें बिल्कुल ही झंडा गाड़ूंगा, ऐसा नहीं होता है बेटा, ऐसा नहीं होता है। बिल्कुल ये संभव है कि किसी का डिफरेंशियल इक्वेशन अच्छा है और रियल एनालिसिस थोड़ा डाउन है, लेकिन जब उसने एग्जाम में जाके देखा तो रियल एनालिसिस के क्वेश्चन इतने अच्छे आ रहे हैं सीक्वेंस सीरीज के, लिमिट कॉन्टिन्यूटी के, कि रियल एनालिसिस को क्वेश्चन मक्खन की तरह हो रहे हैं। और डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चन जिसपे उसको सौ प्रतिशत कॉन्फिडेंस था, एस एल पी से पूछ लिया, रॉन्स्कियन से पूछ लिया, ऑक्सिलरी इक्वेशन इतनी ख़राब है निकल ही नहीं रही, अब क्या नाम है, क्यूबिक या फोर्थ डिग्री का पॉलिनोमियल दे दिया, रूट से नहीं निकल रहे, तो सी एफ पी आई कहाँ से निकालेंगे आप? तो प्लीज़ वहाँ एग्जाम में आपको इजी क्वेश्चंस करने हैं, ऐसे क्वेश्चंस जो सबसे होने वाले हैं, that may or may not be from your favourite topic. ध्यान रखिएगा, लीनियर अलजेब्रा कुछ कुछ समय अच्छा आता है, ग्रुप थ्योरी कई बार अच्छा आ जाता है, अच्छा मतलब ऐसे क्वेश्चन जो लगभग सब बच्चों से हो जाएं। रियल एनालिसिस कई बार बहुत अच्छा आ जाता है जिसके क्वेश्चन सबसे होने लग जाएं, और डिफरेंशियल इक्वेशन यूजुअली अच्छा आता है लेकिन कभी कभी ख़राब हो जाता है। और मेरे को भी पता है, आपको भी पता है कि बच्चा सबसे पहले डिफरेंशियल की तरफ ही भागता है। अच्छा, बात करेंगे डबल एंड ट्रिपल इंटीग्रल की। बेटा डबल के क्वेश्चंस लगभग बच्चे कर लेते हैं, ट्रिपल के क्वेश्चंस में सबको परेशानी होती है, थोड़ा केयरफुली कीजिएगा। इन्होंने आई आई टीज़ वालों ने सिलेबस ऑलरेडी कम कर दिया था, तो ट्रिपल में उन्होंने गॉस थ्योरम, स्टोक्स थ्योरम तो निकाल ही दिया, जो उसकी आत्मा है वो तो निकाल ही दी, अब तो बस ऊपर ऊपर की चीज़ें बची, ले देके एक वॉल्यूम बचा हुआ है और तो कुछ बचा नहीं है। तो प्लीज़ ये सारी चीज़ें ढंग से करिए। ये जो सामने लिखा हुआ है which topic to do first, मैं फिर रिपीट करूँगा, बार बार रिपीट करूँगा, दस बार बोलूँगा आपको। हाँ जी, एग्ज़ाम में अगर एग्ज़ाम से पहले मुझे ग्रुप थ्योरी बहुत अच्छा लगता है तो ज़रूरी नहीं है एग्ज़ाम में ग्रुप थ्योरी के सारे क्वेश्चंस मैं कर पाऊँ। सर ये क्या कह रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। आप अपने आप को ओपन करके रखो ना। मैंने ग्रुप थ्योरी बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया था, लेकिन एग्जाम में जाके देखा लीनियर अलजेब्रा बिल्कुल मक्खन आया हुआ है, जिसकी तैयारी मेरी बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन वो क्वेश्चन उन्होंने ऐसे दिया आइजन वैल्यू आइजन वेक्टर का कि आराम से हो गया। लाइकवाइज रियल एनालिसिस मैंने ठीक से नहीं पढ़ा था, लेकिन सारे टॉपिक्स मैंने टच किए थे, sequence series, limit continuity, derivability, two variable का मैक्सिमम मिनिमम भी मैंने टच किया था। वहाँ एकदम सिंपल क्वेश्चन आ गया, सैडल पॉइंट है या नहीं ये पूछा था खाली, और आराम से सैडल पॉइंट निकल गया। तो बेटा ये चीज़ ध्यान रहे, एक टॉपिक जो एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, ज़रूरी नहीं है वो दूसरे का भी फेवरेट टॉपिक और उसके लिए बहुत अच्छा हो जाए। एग्जाम में आपको माइंड ओपन करके रखना पड़ेगा। There is nothing absolute in modern mathematics, और ये आईआईटी का एग्ज़ाम ऐसे ही रिसर्चर्स को लेने के लिए है, ठीक है। ऐसे ब्लिंक ऑफ एन आई में कुछ काम नहीं होता है, कुछ नहीं होता है, और ऐसे क्वेश्चन होगा भी नहीं। तीन घंटे का समय कम नहीं होता है। बहुत दिमाग शांत रख के Question Paper को देखिए, जैसे Question Paper आता है आंखें बंद करके प्रणाम कीजिए, तुम जाके तो कुछ होगा। दिमाग शांत रखना, लेकिन हाइपर होने की ज़रूरत नहीं है, प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है, उससे कुछ नहीं मिलना। कुछ क्या होगा बताओ ना, क्या आफत आ जाएगी, किस चीज़ का प्रेशर ले रहे हैं? आराम से करिए ना, खूब अच्छा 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 पढ़ा हुआ है आपने, उसको अप्लाई कीजिए। आज मैं क्या नाम है टेस्ट सीरीज़ का नाइन्थ टेस्ट डिस्कस कर रहा था। भाई वहाँ आपको जो चीज़ कराई गई है, जैसे for example every linearly independent subset can be extended to form a basis, उस पर बेस्ड एक क्वेश्चन मैंने टेस्ट सीरीज़ में दे दिया। अब जब वो हम डिस्कस कर रहे थे बच्चों के साथ, बच्चे बोलते सर इसका तो क्वेश्चन का कुछ सिर पैर ही नहीं समझ में आ रहा। बेटा आपने ढंग से मतलब डीप में जाके अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो इसी तरह के स्टेटमेंट देंगे। लेकिन उसी क्लास में कुछ बच्चे थे जिन्होंने वो रिजल्ट बता दिया। मैंने कहा ये रिजल्ट सबने पढ़ा है, लेकिन अप्लाई कितने लोग कर सकते हैं, that is important. Please go and watch test series का test number six and test number nine, वो आप सबके लिए है। लेवल बहुत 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 अच्छा है। चलिए थैंक यू वेरी मच। और इसी के साथ अभी जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए आपको बहुत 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 शुभकामनाएं। May all of you win in your life. और ये इस आईआईटी में बहुत अच्छा करें, एग्ज़ाम में आप बहुत अच्छा करें, जीवन में सफलता के नए शिखर छुएं। थैंक यू वेरी मच, नमस्कार, थैंक यू।